हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। आज के इस video में हम जानेंगे GeekNet application क्या है, आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं। यह एक नेटवर्क टूल एप्लीकेशन है। तो आज के इस video में इसी के बारे में हम यहाँ पर जानेंगे। इसके लिए आप बने रहिएगा video में अंत तक। यदि video अच्छी लग जाती है तो video को कर देना लाइक, चैनल पर नए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तो चलिए हम इस एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए करेंगे ओपन। तो आपको नेक्स्ट कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं GeekNet लिखा हुआ है और आप देख सकते हैं नीचे स्टार्ट का ऑप्शन, उस पर हम टाइप कर देते हैं तो आपको नेक्स्ट कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा अभी लोडिंग हो रहा है, तो आपको थोड़ा देर यहाँ पर वेट भी कर लेना होगा। हम वेट कर लेते हैं तो आपको इस प्रकार से देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं कंटिन्यू टू ऐप, उस पर टाइप करेंगे तो आपको नेक्स्ट कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आप इस ऑप्शन पर टाइप करके वीपीएन को आसानी से यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। हमारा वीपीएन जो कि डिस्कनेक्ट है, तो सिंपली आप देख सकते हैं इस सर्वर का ऑप्शन, इस पर हम टाइप कर देते हैं तो आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर अलग अलग सर्वर देख सकते हैं, आपको बहुत से सर्वर देखने को मिलता है। तो चलिए हम यहाँ पर सर्वर को चेंज भी कर लेते हैं। सिंपली आप देख सकते हैं यूके लंदन, उस पर हम टाइप कर देते हैं तो आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। यदि आप यहाँ पर परमिशन देते हैं तो आपका वीपीएन यहाँ से भी कनेक्ट हो जाएगा। तो हम यहाँ पर परमिशन नहीं देंगे। तो सिंपली आप देख सकते हैं हमारा जो सर्वर है यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। इस तरह से आप यहाँ पर सर्वर भी चेंज कर सकते हैं। और इसी के साथ आप नीचे देख सकते हैं सेटिंग का ऑप्शन, सिंपली हम सेटिंग वाले ऑप्शन पर भी टाइप कर देते हैं। टाइप करने के बाद आपको इस प्रकार से देखने को मिलता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं सिक्योरिटी देख सकते हैं, नेटवर्क टेस्ट देख सकते हैं, बूस्टर का ऑप्शन देख सकते हैं। आप यहाँ पर बूस्ट भी कर सकते हैं। तो सिंपली हम सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर टाइप कर देते हैं तो आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं स्कैनिंग, आप देख सकते हैं हमारा अभी स्कैनिंग हो रहा है, तो आपको थोड़ा देर वेट भी कर लेना होगा। वेट करने के बाद आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं your network speed is low, आप यहाँ पर देख सकते हैं टेस्ट नाउ का ऑप्शन, इस पर टाइप करके आप टेस्ट कर सकते हैं। और आप नीचे देख सकते हैं सिंगल स्ट्रेंथ देख सकते हैं, सिक्योरिटी देख सकते हैं, आईपी एड्रेस देख सकते हैं। इस तरह से आपको यहाँ पर रिजल्ट में देखने को मिल जाता है। और आपको यहाँ पर देखने को मिलता है नेटवर्क टेस्ट का ऑप्शन, सिंपली हम नेटवर्क टेस्ट वाले ऑप्शन पर भी टाइप कर देते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा कुछ इस तरह से टेस्टिंग हो रहा है। और आप देख सकते हैं डाउनलोड का ऑप्शन देख सकते हैं, अपलोड देख सकते हैं, कितना के बी डाउनलोड हो रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना के बी अपलोड हो रहा है, देख सकते हैं। और आप स्टॉप टेस्ट देख सकते हैं, इस पर आप टाइप करके स्टॉप भी आसानी से कर पाएंगे। तो इस पर हम टाइप कर देते हैं तो आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं video speed, network status is good, there is so, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से एक हज़ार अस्सी डी पी देख सकते हैं, एच डी में आप यहाँ पर देख पाएंगे। गेम स्पीड भी आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पर गुड देख सकते हैं, ग्रेट देख सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर स्पीड भी देख पाएंगे और आप यहाँ पर आसानी से नेटवर्क टेस्ट कर सकते हैं। सिंपली आप देख सकते हैं बूस्टर का ऑप्शन, इस पर टाइप करके आप यहाँ पर बूस्ट भी कर पाएंगे। फीडबैक देख सकते हैं, रेटस देख सकते हैं, अबाउट अस देख सकते हैं, प्राइवेसी पॉलिसी देख सकते हैं। तो इस तरह से आपको देखने को मिलता है। और आप इस एप्लीकेशन का यूज कुछ इसी तरह से आप यहाँ पर कर सकते हैं।